Hello friends, welcome to yummytummykitchenz. आज मैं बनाने जा रही हूँ hyderabadi chicken chilli की रेसिपी। खुद भी बनाएं आप लोग और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। सबसे पहले हम एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और उसमें एक बड़ी सी प्याज को स्लाइस करके, जस्ट रफली स्लाइस करके डाल दें। इसमें तीन हरी मिर्च डालें, आपको ज़्यादा चाहिए तो आप एक दो और डाल सकते हैं, और एक handfull धनिया पत्ती डालें। इसमें डालें अब एक टीस्पून लहसुन की पेस्ट, एक टीस्पून अदरक की पेस्ट, चार टेबल स्पून दही, एक टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी। ये सारी चीज़ें डालकर आप इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लें। इंग्रेडिएंट सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। अभी ये हाफ़ के जी chicken है एंड इसमें मैंने डाल दिया है ये जो मैंने पेस्ट तैयार किया था, और इसे हम कम से कम आधा घंटा का marination देंगे। आधे घंटे के बाद एक पैन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे। तेल डालकर इसमें दो से तीन हरी मिर्च स्लिट करके डाल दें और आंच बिल्कुल धीमी रखेंगे। इसमें डालेंगे हम क्वार्टर टी स्पून हल्दी powder, one and half teaspoon coriander powder, धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर। और धीमी आंच रखकर हम इसे एक मिनट के लिए जस्ट रोस्ट करेंगे। ध्यान रहे कि तेल ज़्यादा गर्म ना हो, तेल गर्म रहेगी तो मसाला जल जाएगी। अब इसमें हम डालेंगे मैरिनेटेड किए हुए जो chicken थी हमारी वो डालेंगे। थोड़ा सा इसे मिक्स कर देंगे मसालों के साथ, तेल के साथ। अब इसके ढक्कन लगाकर हम इसे पंद्रह मिनट धीमी आंच पर छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट जब हो जाएगी तो आप देखिएगा कि इसकी पानी भी सूख चुकी होगी, क्योंकि मैंने पानी इसमें ऐड नहीं किया। धीमी धीमी बस वो chicken के पानी के साथ ही गल जाती है। ये ऑलमोस्ट सॉफ्ट हो चुकी है यहाँ पर। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून garam masala pwdr और आधी नींबू का रस। बहुत चटपटी चटाकीदार बना देती है। नींबू, हरी मिर्च, धनिया पत्ती, बस सोच के ही आपको बहुत मज़ा आने वाला है। तो ज़रूर से ट्राई करें इस रेसिपी को। अब ये बहुत अच्छे से भुन चुकी है, तेल भी छोड़ दिया इसने, बहुत अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुकी है। अब हमें इसमें ग्रेवी डालनी है, तो ये मैंने गर्म पानी इसमें ऐड किया है। जितनी थिकनेस आपको चाहिए, ग्रेवी चाहिए, आप उतना गर्म पानी इसमें डालें। मैं हमेशा सजेस्ट करूँगी करी में आप गर्म पानी डालें, क्योंकि वो टेस्ट को बहुत अच्छे से बैलेंस करती है। तो मुझे थोड़ा सा और इसमें पानी डालना है, थोड़ा ज़्यादा ड्राई लग रही है। आप चाहे तो ड्राई भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप थोड़ी ग्रेवी चाहते हैं या ड्राई चाहते हैं। तो मैंने इसमें थोड़ी सी पानी और डाली है। अब हम इसे ढककर बस एक से दो मिनट और सिम होने देंगे और हमारी बहुत ही ज़बरदस्ती hyderabadi chicken chilli बनकर तैयार है। ज़रूर से ट्राई करें एंड अच्छी लगी हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।